So hey guys, welcome back to another video of this channel. तो आज ही हमारा सोर्सेज ऑफ एनर्जी जो कि हमारा फिजिक्स का चैप्टर थर्ड है <clears throat> उसका सेवनटीन पार्ट है। तो कल हमने बायोमास और बायोगैस प्लांट ये वाला पूरा टॉपिक ख़त्म कर लिया। बायोमास एनर्जी को हमने अच्छे से डिस्कशन जो किया है वो ख़त्म हो गया। लास्ट में हमने कंपेयर कर लिया था बायोमास एनर्जी और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को। आज जो हमें पढ़ना है that is energy from the sea. Energy from the sea के तीन टाइप्स होने वाले हैं और हमें तीनों को, तीनों का डिस्कशन अब अगली कुछ वीडियोस में करना है। तो यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं एनर्जी फ्रॉम द सी। क्या होता है एनर्जी फ्रॉम द सी? तो सिंपल सी बात समझ में आ रही है, एनर्जी फ्रॉम द सी यानी कि जो एनर्जी हमें सी में से मिल रही है। ठीक है, अब जो एनर्जी हमें सी में से मिलती है that is basically in mainly three forms, first, second, third. First is tidal energy, second is wave energy and third is ocean thermal energy. Ocean thermal energy. तो ये तीन टाइप की एनर्जी है जो हमें सी में से मिलती है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें बात करनी है टाइडल एनर्जी के बारे में। तो क्या होती है टाइडल एनर्जी? टाइडल एनर्जी तो टाइडल का मतलब हमें साफ पता चल रहा है it is related to tides. ठीक है, tidal is related to tides. अब टाइड्स क्या होते हैं? टाइड्स जो कि आप किसी समुद्र में या ओशन में या सी में देखोगे ऊपर नीचे वेव होती रहती है। ठीक है, जो ऊपर बहुत जाती है नीचे बहुत आती है, उन्हें हम टाइड्स कहते हैं। और उन्हें ही फिजिक्स की टर्म में हम कुछ ऐसे पढ़ेंगे कि जो मून है हमारा, मून हमें पता है कि एक ग्रेविटेशनल पुल एग्जर्ट करता है टुवर्ड्स अर्थ, पर उसकी थोड़ी कम होती है एज कंपैरिजन टू अर्थ, तो इसलिए उस, उसका इतना ज़्यादा हम फोर्स फील नहीं करते अपने ऊपर। तो जो मून होता है उससे ग्रेविटेशनल पुल की वजह से जो सी वाटर होता है वो ऊपर उठता है, यानी वो राइज करता है, और उसे कहेंगे हम हाई टाइड। और जब वो सी वाटर उठने के बाद नीचे गिरता है तो उसे हम कहते हैं लो टाइड। ठीक है, तो ये जो टाइडल वेव्स होती हैं सी में, ये दिन में दो बार आती हैं। ठीक है, ऊपर भी और नीचे की तरफ भी। तो राइज और फॉल उसका ट्वाइस अ डे होता है। और ये जो मूवमेंट होता है वेव्स का, पानी का, इस पानी के मूवमेंट की वजह से जो हमारे हाई टाइड्स बने हैं, हाई टाइड, लो टाइड, और ये दिन में दो बार बनते हैं, ये इतनी इनॉर्मस इनका मूवमेंट होता है कि ये बहुत large amount of energy produce करते हैं। ठीक है, so tides are a large source of energy. ठीक है, तो टाइड्स जो होते हैं हमारे, तो ये एनर्जी हमारी कोस्टल एरियाज में ही हार्नेस हो सकती है। जैसे कि अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में मुंबई है, अरेबियन सी, और इस तरफ जाएं हम अगर ईस्ट की साइड तो हमारा वेस्ट बंगाल है, नीचे पूरा हमारा बे ऑफ बंगाल है, विशाखापट्टनम, गोवा, ये सारे जो कोस्टल एरियाज होते हैं इनमें ये वाली एनर्जी हम ज़्यादा हार्नेस करते हैं, क्योंकि यहाँ से सी में हाई टाइड और लो टाइड बहुत कॉन्स्टेंटली, बहुत फ्रीक्वेंटली देखे जाते हैं। अब ये जो टाइडल एनर्जी है, ये हम इससे एनर्जी कैसे निकालेंगे? ये तो एनर्जी उठी और गिर गई, मतलब वो पानी उठा और गिर गया, तो उससे एनर्जी कैसे हम हार्नेस करेंगे? So for harnessing tidal energy we have to construct a tidal barrage, construction of tidal barrage, sorry. ठीक है, या फिर इसी लैंग्वेज में आपने सुना होगा, एक डैम बना दो, tidal dam across the a narrow opening to the sea. ठीक है, अब जब हमारा वाटर हाई जाएगा, मैं एक फिगर के मतलब से बेस पे समझा दूं आपको एक बार, तो ये हमारी उसकी फिगर। ठीक है, अब ये जो आपका ये टाइड का बैरेज, टाइडल बैरेज बना हुआ है या फिर टाइडल डैम बना हुआ है, अब इसे कैसे हमारी इसकी वर्किंग होती है? जब हाई टाइड होता है, यानी जब हमारे वाटर का लेवल ऊपर जाता है, तो अब क्योंकि वाटर का लेवल ऊपर है तो जो सी वाटर है ये इस रिजर्वायर में चला जाता है। ठीक है, अब ये जो रिजर्व, ये आपका सी वाटर आ रहा है इसमें, और सी वाटर जब आता है और वाटर का लेवल राइज हो जाता है तो वो यहाँ से अंदर आपका जा सकता है, यानी कि रिजर्वायर की तरफ जा सकता है। और जब ये रिजर्वायर की तरफ जाएगा तो ये जो बीच में टरबाइन लगी हुई है ये रोटेट होगी। ठीक है, अब जब टरबाइन रोटेट होगी तो टरबाइन के रोटेट होने से, टरबाइन के टर्न होने से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। ठीक है, अब जब सी वाटर अंदर बाहर ऐसा होता रहेगा इस टाइड बैरेज की तरफ से, क्योंकि हाई टाइड्स होंगे, और लो टाइड्स होंगे। तो सिर्फ एक ही तरीके का वाटर का लेवल नहीं रहेगा, वही प्रेशर नहीं रहेगा। तो जो बार बार टर्निंग होगी टरबाइन की, it will in turn produce electricity या जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। पर ये तो हमारा हो गया कि टाइडल एनर्जी, ये टाइडल बैरेज कैसे काम करता है, टाइडल डैम कैसे काम करता है। हाई टाइड है, लो टाइड है, जाएगा पानी रिजर्वायर की तरफ और टरबाइन को रोटेट करवाएगा, उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। पर ये जो हमारी टाइडल एनर्जी है, ये आगे आने वाले फ्यूचर में एक पोटेंशियल सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं है, यानी कि मतलब बहुत ज़्यादा इसका कोई स्कोप नहीं है, इसका बहुत ज़्यादा अच्छा फ्यूचर नहीं है। उसके रीजंस क्या है? It is not a potential source of energy because first कि बहुत ही कम जगह है हमारे पास वर्ल्ड में जहाँ पे इतना सरफेस एरिया में ऐसा मिल जाए या ऐसे सूटेबल कंडीशंस हो कि हम उसमें टाइडल डैम्स को इंस्टॉल कर पाएँ। So less number of sites available for installation of these dams कि हम इजीली उन्हें इंस्टॉल कर पाएँ। सेकंड, ये जो आपका सी वाटर होता है इसका राइज और फॉल हाइट और या फिर लो टाइड्स में इतना नहीं होता कि इलेक्ट्रिसिटी हमारी लार्ज स्केल पे प्रोड्यूस हो जाए, ठीक है। Large scale electricity can't be produced, ठीक है। तो ये थे इसके कुछ डिसएडवांटेजेस या फिर ड्रॉबैक्स। सेकंड हमारे पास आती है wave energy. Wave wave energy क्या होती है? वेव एनर्जी अगर हमें सम, नेचुरली अगर इसके वर्ड्स पे जाएं तो वेव एनर्जी यानी सी वेव्स की एनर्जी या एनर्जी जो हम सी से लेते हैं। एक फॉर्म हमने पढ़ ली उसकी टाइडल एनर्जी, दूसरी फॉर्म होती है जब वो वेव की फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है। जब हमारा ये सी वाटर है और हवा चलती है कोस्टल एरियाज में अच्छी, तो जब हवा यहाँ से पास होती हुई आएगी तो वो सरफेस ऑफ सी जो होगा उसके वाटर को टच करेगी, तो जो बहुत तेज सी वेव्स होंगी वो उसके सरफेस को टच करती हुई जाएंगी। अब क्योंकि स्पीड हाई है तो स्पीड से हमें क्या समझ में आ रहा है कि उसकी काइनेटिक एनर्जी अच्छी है। अब काइनेटिक एनर्जी उनमें आ गई, किसमें? सी वेव्स में।
तो ये जो एनर्जी है इन मूविंग सी वेव्स की, हमें तो पता ही है कि जो एनर्जी होती है by the virtue of motion, तो उसे हम कहते हैं काइनेटिक एनर्जी। अब क्योंकि इनमें काइनेटिक एनर्जी है और फास्ट मूविंग है, तो इसलिए कि ये एनर्जी हमारी यूजफुल होगी for the generation of electricity. बहुत अलग-अलग तरीके के हमें डिवाइसेस यूज़ करने पड़ते हैं when we have to harness wave energy और फिर हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर पाए। तो उसके कुछ आइडियाज़ हैं। First is to set up flowing generators in the sea, setting up of in the sea. अब जब जनरेटर सी में होंगे तो सी का लेवल तो ऊपर नीचे होता रहता है, तो अब ये भी ऊपर और नीचे जाएँगे, तो ये जो मूवमेंट होगा उस मूवमेंट की वजह से हमारा जनरेटर प्रोड्यूस करेगा electricity due to the movement, up down movement. अब सेकंड तरीके के क्या हम कैसे हार्नेस कर सकते हैं इससे कि जो सी वेव्स हैं वो ऊपर नीचे होती जा रही हैं और ये जो सी वेव्स हैं हम इन्हें ट्यूब्स के अंदर ले आए। अब जब वाटर ऊपर जाएगा या वेव ऊपर जाएगी तो जो ट्यूब की एयर है वो कम हो जाएगी। Air of the tube will get compressed, ठीक है, और this compressed air that is, uh, it can be used to turn the turbine of a generator to produce electricity. ठीक है, तो ये होता है इसका सेकंड आइडिया। पर अभी एक सिर्फ एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे ही है, अभी हम सी वेव की जो एनर्जी है उसे इतनी अच्छी तरह से हार्नेस नहीं कर पाए, और ये तभी हार्नेस हो सकती है जिन जगहों पे, जिन एरियाज में आपके सी वेव्स काफ़ी स्ट्रांग हो। ठीक है, तो ये था हमारा वेव एनर्जी, ये थोड़ी छोटी थी। तो अब नेक्स्ट जो होगी हमारी ओशन थर्मल एनर्जी और फिर जियो थर्मल एनर्जी, वो हम कल की वीडियो में ख़त्म करेंगे। सो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video. अगर आपका कोई भी सजेशन हो so please comment down below, subscribe the channel and stay tuned for late updates. Thank you.